हेलो बच्चों, कैसे हैं आप लोग? उम्मीद है आप सब अच्छे होंगे। चलिए आज देखते हैं हम राजस्थानी करंट अफेयर्स अक्टूबर माह की, और ये अंतर्राष्ट्रीय क्रोनोलॉजी नामक एक मैगजीन है, वहाँ से ली गई है। ठीक है, चलिए देखते हैं। प्रादेशिक परिदृश्य नाम से इसमें एक टॉपिक आता है क्रोनोलॉजी में। हम आज तो राजस्थान की करंट अफेयर्स की चर्चा करेंगे। तो इसमें पहले जो पॉइंट दे रखा है वो दे रखा है उन्नीसवें राष्ट्रीय एशियाई खेल में राजस्थान का प्रदर्शन। देखिए उन्नीसवें एशियाई खेल कहाँ हुए थे? ये हुए थे चीन के होंगजो में, और 23 सितंबर से 8 अक्टूबर 2023 तक हुए थे। इसमें राजस्थान से 23 खिलाड़ियों ने भाग लिया, जिनमें से निम्न खिलाड़ियों ने पदक प्राप्त किए। देखिए इसमें इंपॉर्टेंट क्या है, एक तो खिलाड़ियों के नाम, उन्होंने क्या पदक प्राप्त किया है और उनके खेल। ठीक है, तो दिव्य कीर्ति सिंह, इन्होंने लिया है भारतीय ड्रेसाज टीम ने, यानी कि घुड़सवारी में। घुड़सवारी में भारत ने क्या जीता है यहाँ पे? गोल्ड। और इसका नाम क्या है? दिव्य कीर्ति सिंह। ये कहाँ के हैं? ये है नागौर के। इनकी टीम में अन्य सदस्य थे अनुज अग्रवाल, हृदय छेदा, सुदीप्ति हजेला। ठीक है, फिर इसके बाद स्वर्ण पदक विजेता भारतीय महिला कबड्डी टीम में राजस्थान पुलिस की निधि शर्मा, सुषमा शर्मा, साक्षी कुमारी, मुस्कान मलिक शामिल थी। क्वेश्चन यह आ सकता है कि महिला कबड्डी टीम जिन्होंने एशियाई खेलों में स्वर्ण पदक जीता है उसमें राजस्थान से कौन कौन से शामिल थी खिलाड़ियाँ? तो निधि शर्मा, सुषमा शर्मा, साक्षी कुमारी, मुस्कान मलिक। फिर है सचिन तंवर। तो ये सचिन तंवर थे स्वर्ण पदक विजेता भारतीय पुरुष कबड्डी टीम में शामिल थे। फिर है किरण बालियान। किरण बालियान है मेरठ की और ये राजस्थान पुलिस में कार्यरत है। इन्होंने महिलाओं की गोला फेंक स्पर्धा में कांस्य पदक जीता है। तो किरण बालियान कहाँ के? मेरठ की। खेल क्या है इनका? गोला फेंक। अर्जुन लाल जाट, ये है जयपुर के और इन्होंने पुरुष लाइट वेट डबल स्कल्स टीम स्पर्धा में रजत पदक जीता है। इस टीम में अरविंद सिंह शामिल थे। अर्जुन लाल जाट ने किसमें जीता है? ये जीता है नौकायन में। ठीक है, इसके बाद है दिव्यांश सिंह पवार, ये है जयपुर के। इन्होंने 10 मीटर एयर राइफल में गोल्ड मेडल जीता है। फिर है बाबूलाल यादव और लेखराम खिलेरी, इन्होंने डूंगरगढ़ बीकानेर के रहने वाले हैं। इन्होंने नौकायन में क्या जीता है? कांस्य पदक जीता है। फिर है मानिनी कौशिक, यह बदनौर भीलवाड़ा, इन्होंने 50 मीटर राइफल में रजत पदक जीता है। इसके बाद देखते हैं अनंतजीत सिंह नरुका, यह उनियारा टोंक, ये राजस्थान के टोंक जिले के हैं। इन्होंने पुरुष स्कीट स्पर्धा में रजत पदक जीता है। फिर है रवि बिश्नोई जोधपुर, इन्होंने 19वें एशियाई खेल में स्वर्ण पदक जीता है और ये भारतीय पुरुष क्रिकेट टीम में शामिल हैं। रवि बिश्नोई जो कहाँ से हैं? जोधपुर से। फिर है आशीष गोदारा, भीम सिंह व नरेश कलवानिया, ये नौकायन में शामिल थे और इन्होंने रजत पदक जीता है। इसके बाद है जाकर खान, जाकर खान ने नौकायन में ही कांस्य पदक जीता है। इसके बाद इंपॉर्टेंट चीज़ ये है कि राज्य में विधानसभा चुनाव का कार्यक्रम घोषित किया गया है और इसकी घोषणा की गई है 9 अक्टूबर 2023 को, 9 अक्टूबर 2023 को।
चुनाव होगा 25 नवंबर 2023 को और 3 दिसंबर 2023 को क्या होगी? मतगणना संपूर्ण होगी। देखिए ये है इंपॉर्टेंट चीज़, इसमें सीटों का आरक्षण किस तरह किया गया है। प्रदेश में कितनी सीटें इस समय? 200 विधानसभा सीट हैं। इसमें 34 अनुसूचित जाति यानी कि एससी की हैं और 25 अनुसूचित जनजाति यानी कि ST, schedule caste schedule tribe, ठीक है। और 141 सीट किसके लिए है? वो है सामान्य वर्ग के लिए। चलिए देखते हैं आगे। इस बार वोट कितने लोग देंगे? इस बार वोट देंगे 5.27 करोड़ से अधिक मतदाता अपने मताधिकार का प्रयोग करेंगे, जिनमें से 2.75 करोड़ से अधिक पुरुष हैं, दो पॉइंट इक्यावन करोड़ क्या है महिला। सर्विस मतदाता हैं एक लाख इकतालीस हज़ार आठ सौ अट्ठानवे और 18 से 19 आयु के लगभग 22 लाख युवा पहली बार मतदाता मत अधिकार का प्रयोग करेंगे। तो पहली बार कितने लोग युवा करेंगे? लगभग लगभग 22 लाख युवा वोट देंगे। चलिए आगे देखते हैं। प्रदेश में पहली बार पीवीटीजी श्रेणी के अंतर्गत शामिल शहरिया जनजाति के समस्त पात्र व्यक्ति मतदाता सूची में सूची में शामिल किए जा चुके हैं। बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है ये पेपर के लिहाज से कि पहली बार जो पीवीटीजी श्रेणी होती है किसकी? सहरिया जनजाति सर्वाधिक कहाँ पे है? 12 में, ठीक है। तो इनके जो पात्र व्यक्ति हैं सबको शामिल किया गया है, ठीक है। इस श्रेणी में कुल मतदाता हैं सतहत्तर हज़ार तीन सौ तैंतालीस मतदाता हैं, ठीक है। ये काम भी चीज़ नहीं है। इसके बाद है इनकी लाइव वेबकास्टिंग की जाएगी। फिर ये इंपॉर्टेंट देखो, ये आ रहा, मुख्यमंत्री ने 8 नए बोर्ड बनाए हैं। इनमें से कौन कौन से हैं? राजस्थान राज्य राजा बलि कल्याण बोर्ड, फिर है राजस्थान राज्य वाल्मीकि कल्याण बोर्ड, राजस्थान राज्य मेघवाल कल्याण बोर्ड, राजस्थान राज्य पुजारी कल्याण बोर्ड, राजस्थान राज्य केवट कल्याण बोर्ड, राजस्थान राज्य जाटव कल्याण बोर्ड, राजस्थान राज्य धानका कल्याण बोर्ड, राजस्थान राज्य चित्रगुप्त कायस्थ कल्याण बोर्ड। इस समय क्या है, बोर्ड बहुत सारे घोषित हो गए। तो इसमें इंपॉर्टेंट क्या है? इसमें इंपॉर्टेंट है इनके सदस्यों की संख्या। तो इन प्रत्येक बोर्ड में एक अध्यक्ष होगा, एक उपाध्यक्ष होगा, 3 सदस्य होंगे, यानी कितने हो गए? 5, और 5 ही क्या होंगे? गैर सरकारी सदस्य। तो कुल कितने हो गए? 10, जिनमें से एक अध्यक्ष, एक उपाध्यक्ष, 3 सरकारी सदस्य और 5 गैर सरकारी सदस्य। चलिए आगे देखते हैं। राजस्थान राज्य कृषक ऋण राहत योजना आयोग का गठन, ठीक है, ये गठन कब किया गया है? ये किया गया है अगस्त 2023 में, कृषकों की जमीन को कुर्की से बचाने के लिए। इसका अध्यक्ष बनाया गया है सेवानिवृत्त न्यायाधिपति प्रकाश चंद्र गुप्ता को, ठीक है। इनके सदस्य हैं IPS P K Goyal, S N Rathore, Harikumar Godara और सुनील गहलोत, ठीक है। आगे देखिए, मुकुंदरा टाइगर रिजर्व में शुरू हुई सफारी। तो मुकुंदरा टाइगर रिजर्व में इस समय क्या हो गई है? टाइगर सफारी शुरू हो चुकी है। कब से? 9 अक्टूबर 2023 से।
ठीक है, देखिए एक बार यह देखिए, इसके रिजर्व एरिया में क्या की गई है, वृद्धि की गई है। ठीक है, पहले इसका एरिया था सात सौ उनसठ पॉइंट निन्यानवे वर्ग किलोमीटर, अब इसका एरिया है ग्यारह सौ पैंतीस पॉइंट अठहत्तर किलोमीटर। ठीक है, अब ये देखिए इंपॉर्टेंट चीज़ ये है कि राजस्थान भाषा साहित्य और संस्कृत अकादमी के 2023-24 के पुरस्कार क्या हो गए हैं, घोषित हो चुके हैं। ठीक है, अब राजस्थान भाषा साहित्य संस्कृत अकादमी के अध्यक्ष कौन है, ये है शिवराज छंगानी। अध्यक्ष कौन है, शिवराज संघानी। ठीक है, तो महाकवि पृथ्वीराज राठौड़ सम्मान बीकानेर के मालचंद तिवारी को दिया जाएगा। तो महाकवि पृथ्वीराज राठौड़ सम्मान किसको दिया जाएगा, बीकानेर के मालचंद तिवारी। और पूनमचंद विश्नोई सम्मान श्री डूंगरगढ़ के श्याम महर्षि को दिया जाएगा। और ये कुछ अन्य पुरस्कार हैं, आप देखिए सूर्यमल मिश्रण पुरस्कार ये दिया गया डॉक्टर मनमोहन सिंह यादव बीकानेर गद्य में, और कृति है इनकी कुदरत सुकुचमाद। शिवचंद्र भरतिया ये पुरस्कार दिया गया है महेंद्र मोदी जी को। गणेश लाल व्यास पुरस्कार दिया गया है मोइनुद्दीन कोहरी को। ये इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट आपको देखने हैं। फिर जवाहरलाल नेहरू राजस्थान बाल साहित्य पुरस्कार दिया गया है कीर्ति शर्मा नोहर की है, इनकी कृति है संगत री रंगत। ठीक है, चलिए आगे देखते हैं। देखिए सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ और आ गई, राजस्थान लोक सेवा आयोग के यानी कि आरपीएससी के सदस्यों की नियुक्ति की गई है। तो ये आचार संहिता से पहले की जाएगी। और ये कितने बनाए गए, तीन सदस्यों की नियुक्ति की गई है, जिनमें से हैं केसरी सिंह राठौड़, कर्नल केसरी सिंह राठौड़, प्रोफेसर अयूब खान और कैलाश चंद्र मीना। कौन कौन से हैं? कर्नल केसरी सिंह राठौड़, प्रोफेसर अयूब खान और कैलाश चंद्र मीना। ठीक है, इनका कार्यकाल क्या रहेगा, पदभार ग्रहण करने की तारीख से आगामी छः वर्ष तक इनका कार्यकाल रहेगा। ठीक है, राजस्थान की पहली नैरोगेज हेरिटेज ट्रेन का उद्घाटन किया गया। ये किया गया है पाली जिले के गोरम घाट की वादियों में सर्पिलाकार रेल पथ पर। किसका किया गया है? पहली नैरोगेज हेरिटेज ट्रेन कहाँ चला जाएगी? गोरम घाट पाली। ठीक है, ये कहाँ से कहाँ तक संचालित है? यह मारवाड़, जोधपुर के मारवाड़ जंक्शन और खंबली घाट के बीच चलाई जाएगी। इसका जो 15 किलोमीटर का भाग है टाडगढ़ रावली अभ्यारण्य से गुजरेगा। अब ये इंपॉर्टेंट चीज़ है, टाडगढ़ रावली अभ्यारण्य कहाँ कहाँ पर है? ये पाली, नागौर और अजमेर के मध्य में आता है। ठीक है, चलिए आगे देखते हैं। चार जिलों में नए पैनोरमा बनाए जाएंगे। स्वामी आत्माराम जी लक्ष्य panorama Jaipur, Swami Rao Bikaji panorama Bikaner, Prithviraj Chauhan panorama Ajmer, Indira Mahashakti Bharat panorama Pokhran Jaisalmer. आगे देखते हैं, प्रदेश में होगा Rajasthan logistics service delivery corporation का गठन। ठीक है, आर एल एस डी सी बोला गया है इसको।
इसके अध्यक्ष कौन कौन होंगे? ये होंगे प्रशासनिक सुधार विभाग के अधीन रहेगा ये। इसके कंपनी के अध्यक्ष प्रमुख शासन सचिव प्रशासनिक सुधार विभाग होंगे। एक और देखिए इंपॉर्टेंट चीज आ गई इस करंट अफेयर्स की, राजस्थान में तीन नए न्यायाधीशों की नियुक्ति की गई है। तो अब यहाँ पे कितने हो जाएंगे? ये हो जाएंगे पैंतीस न्यायाधीश, ठीक है। तो तीन नए न्यायाधीश कौन कौन से हैं? जस्टिस अवनीश झिंगन व जस्टिस अरुण मोंगा, ये पंजाब और हरियाणा कोर्ट के न्यायाधीश हैं। तीसरे हैं जस्टिस मुन्नुरु लक्ष्मण, ये है तेलंगाना हाई कोर्ट के। कौन कौन से हैं? जस्टिस अवनीश झिंगन, जस्टिस अरुण मोंगा पंजाब और हरियाणा हाई कोर्ट के, और जस्टिस मुन्नुरी लक्ष्मण है तेलंगाना हाई कोर्ट के। कोटा में प्रदेश के दूसरे पासपोर्ट कार्यालय का उद्घाटन किया गया है। राजस्थान में एक और नया पासपोर्ट कार्यालय खोला गया, कहाँ खोला गया है? ये खोला गया है कोटा में। यह भारत का सैंतीसवां और राजस्थान में जयपुर के बाद कौन सा है? दूसरा कार्यालय है। चलिए आगे देखते हैं। माउंट आबू में हुई शुरू जंगल सफारी। प्रदेश के एकमात्र हिल स्टेशन माउंट आबू में जंगल सफारी शुरू हो गई है, ठीक है। ये किसने शुरू की? वन एवं पर्यावरण मंत्री हेमाराम चौधरी द्वारा। ये प्रदेश में चौथी जंगल सफारी है। कौन सी है? चौथी। पहली थी रणथंभौर, सरिस्का, कुंभलगढ़, फिर कौन सी है? माउंट आबू। शरद रंग महोत्सव, ठीक है, ये कहाँ आयोजित किया गया? ये जवाहर कला केंद्र जयपुर में आयोजित किया गया। इसके बाद सी विजिल, एक सी विजिल ऐप नाम से ऐप बनाया गया है भारतीय निर्वाचन आयोग के द्वारा। ये क्या है? चुनाव के दौरान आने वाली समस्याओं के निवारण के लिए और तत्काल प्रभाव से उनके निवारण के लिए सी विजिल ऐप बनाया गया है। इसके तहत ये आचार संहिता के उल्लंघन की रिपोर्ट करने की भी अनुमति देता है। फिर है टोबैको कंट्रोल एक्सीलेंस अवार्ड। तो राजस्थान को देश में तंबाकू नियंत्रण व रोकथाम की दिशा में उत्कृष्ट कार्यों के लिए क्या दिया गया है? तम, टोबैको कंट्रोल एक्सीलेंस अवार्ड दिया गया है। सहज भीलवाड़ा ऐप, सहज भीलवाड़ा ऐप ये जिला निर्वाचन अधिकारी के नवाचार के रूप में विकसित ऐप है, जिसे निर्वाचन अधिकारी राजस्थान के मुख्य निर्वाचन अधिकारी कौन है? प्रवीण गुप्ता जी द्वारा, उनके द्वारा लागू किया। कहाँ पे? भीलवाड़ा में, सहज भीलवाड़ा ऐप। और ये किसके लिए है? अस्सी से अधिक उम्र के जो लोग हैं, बुजुर्ग हैं, वो घर बैठे मतदान कर सकते हैं। और दूसरा जो चालीस प्रतिशत अधिक दिव्यांग श्रेणी के लोग हैं वो भी घर बैठे मतदान कर सकते हैं इस ऐप के माध्यम से। फिर है यश, यश, यशस्विनी, ये क्या है? केंद्रीय रिजर्व पुलिस बल की पहली महिला बाइक टीम है। क्या नाम है इसका? यशस्विनी। फिर है चारण व डिंगल साहित्य शोध व संरक्षण हेतु बोर्ड। तो प्रधान वो मुख्यमंत्री अशोक गहलोत ने एक नए बोर्ड के गठन की मंजूरी दी है, जिसका नाम है श्री करणी चारण एवं डिंगल साहित्य शोध संरक्षण एवं विकास बोर्ड। इसमें एक अध्यक्ष, एक उपाध्यक्ष, नौ गैरकारी सदस्य एवं पांच सरकारी सदस्य होंगे।
फिर है राजस्थान राज्य अग्रसेन कल्याण बोर्ड। तो राजस्थान राज्य सरकार द्वारा राजस्थान राज्य अग्रसेन कल्याण बोर्ड का गठन किया गया है। वही इसमें काम की बात क्या है, इसमें संरचना क्या होगी? संरचना है इसकी एक प्लस एक प्लस तीन, यानी कि एक अध्यक्ष, उपाध्यक्ष और तीन क्या होंगे सदस्य। इसका प्रशासनिक विभाग क्या होगा बोर्ड का? सामाजिक न्याय व अधिकारिता विभाग। फिर है India Today women summit and award समारोह, ये कहाँ किया गया है? जयपुर में आयोजित किया गया। इसमें देखिए किस किस को पुरस्कार मिला है, इंपॉर्टेंट चीज़ें ये हैं। कीर्ति भारती, जिन्हें बाल विवाह की रोकथाम के लिए इनको पुरस्कार मिला है। कीर्ति भारती जी को बाल विवाह रोकथाम के लिए पुरस्कार मिला है, ठीक है। इसके बाद तारा अलूवालिया, इनको भी समाज सेवा पुरस्कार मिला है। भारतीय घुड़सवारी एथलीट दिव्य कीर्ति खेल में मिला है। संतोष देवी को खेती में मिला है। राजसमंद के पीपलांत्री गांव में 18 साल से नवाचार करने वाली अनिता पालीवाल को पर्यावरण संरक्षण के लिए मिला है, ठीक है। आगे देखते हैं स्वतः। स्वतः क्या है? Real time auto service delivery system है। Real time auto delivery, auto service delivery system है। फिर प्राकृत भाषा एवं साहित्य अकादमी, राज्य मंत्रिमंडल ने राजस्थान प्राकृत भाषा एवं साहित्य अकादमी की स्थापना की स्वीकृति देते हुए संबंधित विधान एवं मेमोरेंडम ऑफ एसोसिएशन का अनुमोदन 1 अक्टूबर 2023 को किया गया है। चलिए आगे देखते हैं। सोलर प्रोजेक्ट हेतु भूमि आवंटन, देखिए इंपॉर्टेंट चीज यहाँ से आती है, ऊर्जा संसाधन का टॉपिक है वहां से, कि जोधपुर के भडला में 500 मेगावाट सोलर प्रोजेक्ट स्थापित किया जाएगा, ठीक है। और इसका फर्म कौन सी है? एनटीपीसी रिन्यूएबल एनर्जी लिमिटेड। फिर बीकानेर के कालासर व जोगनाथ नगर में 370 मेगावाट यहाँ पे घोषित किया जाएगा। फिर है त्रिशक्ति बहुआयामी अभियान, सेना, नौसेना, भारतीय वायुसेना द्वारा थार में, थार मरुस्थल में त्रिशक्ति बहुआयामी अभियान चलाया गया। कब से कब तक? 17 से 23 अक्टूबर 2023। फिर है आनंद स्वरूप। राजस्थान सरकार ने राज्य राजस्व खुफिया महानिदेशालय को विघटित कर राजस्व खुफिया और आर्थिक अपराधों का महानिदेशालय बनाने का आदेश दिया है। विभाग यह सुनिश्चित करेगा कि राजस्व संसाधनों की सुरक्षा हो, ठीक है। इनके महानिदेशक हैं आईआरएस आनंद स्वरूप। फिर है करण राठौड़। जयपुर के उम्मेद होटल और रिसोर्ट समूह के निदेशक करण राठौड़ ने केंद्र सरकार के वाणिज्य और उद्योग मंत्रालय द्वारा स्थापित सेवा निर्वाह संवर्धन परिषद के अध्यक्ष रूप में पदभार ग्रहण किया है। चलिए आगे देखते हैं।
डीसी जैन, डीसी जैन जो हैं उन्हें सीबीआई के विशेष निदेशक के रूप में नियुक्त किया गया है। अब ये देखते हैं वन लाइनर जो अपन ने अभी देखा था उसका दोबारा रिवाज हो जाएगा कि एशियाई, एशियन पैरा खेल जो अभी हुए हैं चीन के होंगजोउ में, यहाँ पे एफ सोलह कैटेगरी में सुंदर सिंह गुर्जर करौली के, उन्होंने अड़सठ पॉइंट साठ मीटर भाला फेंककर विश्व रिकॉर्ड बनाया है। अवनी लेखरा ने भी यहाँ पे स्वर्ण पदक जीता है दस मीटर एयर राइफल में। इनकी कैटेगरी एस एच वन, ये जयपुर की रहने वाली हैं निशानेबाजी में। फिर है जो इंपॉर्टेंट है वो देखते हैं हम, राणा पुंजा पैनोरमा, सत्यव्रत रावत चुंडा पैनोरमा, बाटाडू कुआ, जिनके जीर्णोद्धार व विकास कार्यों के वित्तीय प्रस्ताव को मुख्यमंत्री ने मंजूरी दी है। तो राणा पुंजा पैनोरमा उदयपुर, सत्यव्रत रावत चुंडा पैनोरमा चित्तौड़गढ़, बाटाडू कुआ है बालोतरा। ठीक है। विश्व स्तरीय राजस्थान धरोहर संग्रहालय कहाँ बनाया जा रहा है? ये बनाया जा रहा है मानसिंह टाउन हॉल, पुरानी विधानसभा, जयपुर। सामाजिक न्याय व अधिकता मंत्री टीकाराम जूली ने पद्मश्री से सम्मानित वरिष्ठ नागरिक सूर्यदेव सिंह बारेठ की किस पुस्तक का विमोचन किया है? इसका नाम है इंद्रधनुष। देखिए भैरव सिंह शेखावत जी के तेईस अक्टूबर 2023 को इनकी जन्म शताब्दी होने पर एक किताब का विमोचन किया गया, उसका नाम है माटी के लाल बाबोसा। ये तीन बार मुख्यमंत्री रह चुके हैं राजस्थान के। ठीक है, आगे देखते हैं। जयपुर में ट्रैफिक लाइट फ्री चौराहों की योजना के तहत किस तिराहे को सिग्नल फ्री कर दिया गया है? यह लक्ष्मी मंदिर तिराहा। अब देखिए इंपॉर्टेंट चीज आ गई। प्रदेश में फोर्टिफाइड चावल का पहला प्लांट कहाँ लगाया गया है? ये लगाया गया है बूंदी में। ठीक है, अब ये देखिए पशुपालन विभाग द्वारा 14 से 20 नवंबर किस मेले का आयोजन किया जाएगा? ये किया जाएगा पुष्कर पशु मेले का आयोजन। तीन नवीन जिले की घोषणा की गई है, सुजानगढ़, मालपुरा, कुचामन। आगे देखते हैं, राष्ट्रीय उष्ण अनुसंधान केंद्र ने के वैज्ञानिकों ने घोड़ी के गर्भ में विकसित भ्रूण को दूसरी घोड़ी में प्रस्तापित प्रत्यापित करने में सफलता पाई है। तो इस विधि से जिस बच्चे का जन्म हुआ है उसका नाम है हिमानी। राज्य स्तर का पहला राज्य राजस्थान का पहला विश्व स्तरीय सिंथेटिक एस्ट्रो टर्फ फुटबॉल मैदान कहाँ बनाया जा रहा है? ये बनाया जा रहा है विद्याधर नगर स्टेडियम जयपुर। तो हमने ये करंट अफेयर्स देखी राजस्थान की अक्टूबर माह की करंट अफेयर्स क्रोनोलॉजी की मैगजीन से। आप इसको रिवाइज कीजिए, क्वेश्चन किसी भी एग्जाम में इससे बाहर राजस्थान के नहीं जाएंगे आने वाली पशुचर की वैकेंसी में। ठीक है, reet की वैकेंसी हो, पशु परिचर की वैकेंसी हो। अगर ये चैनल आपको अच्छा लगा हो तो चैनल को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए। तब तक के लिए धन्यवाद।